एक अच्छा मैजिशियन कभी भी अपना सीक्रेट नहीं बताता, लेकिन मैं बताता हूँ क्योंकि मैं हूँ bad magician. Friends, आज बहुत ही यूनिक एक ताश का जादू मैं आप लोगों को दिखाने और सिखाने वाला हूँ। तो चलिए देखते हैं आज का ये ऑसम मैजिक। फ्रेंड्स, मेरे पास एक ताश का पैकेट है, तो इससे मैं निकाल लेता हूँ पूरे कार्ड को, ठीक है। अब ये बॉक्स है पूरा खाली और इसका कोई ज़रूरत भी नहीं, तो इसको साइड में रखते हैं। तो अब मैं इस ताश के पैकेट को कर दूंगा सफल, ठीक है। अब फ्रेंड्स, ये जो मैजिक होगा ये आप मतलब इंस्टेंट किसी को भी दिखा सकते हो, ओके। तो अब ये कार्ड का पैकेट हो गया सफल। तो अभी मैं इसको तीनों हिस्सों में बांट दूंगा। ये ऑडियंस भी कर सकता है, मतलब ऐसा कोई बात नहीं, मतलब मैं ही इसको डिवाइड करूंगा, ऑडियंस भी इसको डिवाइड कर सकता है। तो अब ये जो तीन कार्ड है फ्रेंड्स, इस तीन कार्डों का कार्ड क्या क्या है, ये क्या बोलना पॉसिबल है? आपको क्या लगता है? इम्पॉसिबल है, क्योंकि कार्ड सफल किया हुआ है और बीच में से मैंने कट किया है, तो और कैसे हो सकता है। तो पहले ये कार्ड बोलते हैं, ठीक है। ये कार्ड है नाइन ऑफ डायमंड, ओके, एकदम सही। ये कार्ड बोलते हैं, ये कार्ड है टू ऑफ हार्ट्स, एकदम सही। और फ्रेंड्स ये कार्ड ये है सिक्स ऑफ डायमंड, और एकदम सही। फ्रेंड्स मैं अभी इस तीनों कार्ड को ऐसे हटा दूंगा और मैं आपको दिखाऊंगा कि मैंने जो बोला क्या वो सही है या फिर गलत। मैंने आपको जो पहले बोला था वो है नाइन ऑफ डायमंड, उसके बाद मैंने बोला था टू ऑफ हार्ट्स और उसके बाद बोला था सिक्स ऑफ डायमंड। फ्रेंड्स ये एकदम मैच हो गया और ये हर बार होगा। ये आप इस वीडियो को अगर पूरा देखोगे और समझोगे तो आप भी ये कर सकते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कैसे ये ऑसम सा मैजिक हुआ। फ्रेंड्स अभी वक्त है जानने का कैसे आप लोग इस ऑसम से मैजिक को कर सकते हो। तो इसके लिए मैं प्रेफर करूंगा आप कोई भी एक ताश का पैकेट लो और परफॉर्मेंस से पहले परफॉर्मेंस से पहले आप कार्ड को मतलब ऐसे घुसाओ जिससे कि जब आप बाहर निकालो तब आप एक कार्ड देख पाओ, ठीक है। अब क्यों वो मैं अभी आपको समझाता हूँ, ठीक है। हम लोग नेचुरली कार्ड कैसे निकाल लेते हैं, पैकेट से ऐसे निकालते हैं, ठीक है। तब आप एक कार्ड देख पाओ, ऐसा होना चाहिए। तो इसको पलट को बदल देते हैं, कुछ और कार्ड रखते हैं, ठीक है। ये मान लीजिए ये, ओके। अब आप परफॉर्मेंस के लिए रेडी हो, एकदम पूरा एकदम स्टेप बाय स्टेप देखना। तो पैकेट को खोलेंगे और कार्ड को निकालेंगे, ऑडियंस है उस तरफ आपके तरफ, तो ऑडियंस ये नहीं देख पाएगा, लेकिन आप देख पाओगे कि आप कौन सा कार्ड निकाल रहे हो और उसमें लास्ट कार्ड क्या है इस डेक में। अब सफल के बिना अगर मैजिक करेंगे तो लोगों को मतलब क्या बोलते डाउट होगा, तो आप सफल भी करो। अब यही है पर चालाकी, इस कार्ड को हम लोग एकदम टॉप पे ले आएंगे, ठीक है। हम लोग कैसे सफल कर रहे हैं देखिए फ्रेंड, इसको कहते हैं ओवर हैंड सफल, ठीक है। मैं सब कार्ड ऊपर से ले रहा हूँ और एकदम लास्ट में आके ये वाला जो नीचे का कार्ड है, एकदम नीचे जाता बॉटम का कार्ड था, वो आ गया ऊपर, ओके। तो अब इसको ऐसे रख देते हैं। अब ऑडियंस को बोलते हैं कि तुम इसको कहीं पर तीन हिस्सों में बांट दो, ऐसे करके बांटो कि तीनों हिस्से में इक्वल कार्ड रहे। तो वो उसके ऊपर ही ध्यान देगा और वो ऐसा कुछ नहीं करेगा। तो उसने कर लिया। अब मैं सिर्फ जानता हूँ कि ये कार्ड क्या है, ये लास्ट वाला कार्ड, ठीक है, और ये दो मुझे पता नहीं, इस दोनों को मुझे देखना पड़ेगा। अब कैसे देखेंगे, तो हम लोग रिवर्स में इसको खेलेंगे, ठीक है। तो हम लोग इसको बताएंगे ये पहला वाला कार्ड, ये पहला वाला कार्ड, इसको बताएंगे कि ये ये है। मतलब अभी मैं बताऊंगा ये कार्ड है फाइव ऑफ हार्ट्स। अभी मैं तो उठा के तुरंत नहीं दिखा रहा है ऑडियंस को, तो मैं इसको लूंगा और इसको देख लूंगा। मैं बोला कि ये है five of hearts, actually five of hearts इधर है, मैं बोलूँगा ये फाइव ऑफ हार्ट्स है। अब उसको उठाते वक्त देख लूंगा कि वो कार्ड क्या है, ये है फाइव ऑफ डायमंड। अब इस वाले को इधर बोलेंगे, ये कार्ड है फाइव ऑफ डायमंड, समझ गए। तो अभी उसको भी उठा के देखेंगे और इसको इसको ऊपर रख देंगे। अब ये जो मैंने देखा, अब इस वाले कार्ड को इधर बोलेंगे कि इधर है जैक ऑफ स्पेड, और बोल के वो कार्ड भी उठा के इधर रख लेंगे और पूरा तीनों कार्ड इसको तीनों पाइले से हटा देंगे और फिर दिखाएंगे जो हमने बोला five of hearts, five of diamond, jack of spade, ठीक है। तो फ्रेंड्स ऐसे होता है ये मैजिक। आई होप आप सबको ये मैजिक बहुत ही अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, अपने सारे दोस्तों के शेयर कर दो जो जो मैजिक पसंद करते हैं। मतलब सबको ये मैजिक सीखना चाहिए, बहुत ही ईजी है, कभी भी आप ये मैजिक दिखा सकते हो। और अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो, क्योंकि मैं एक दिन बाद बाद आपके लिए लाता रहूँ तो बहुत easy easy awesome awesome content. तो मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक टाटा बाय बाय।